वाहे गुरुजी दा खालसा, वाहे गुरुजी दीफत है आज हम आपको दिखाने वाले हैं लंगर मेकिंग प्रोसेस गुर्द्वारा श्री बंगला साहिब में जहां कोई 50 से 60 हजार लोग डेली लंगा शकते हैं और यहां लंगर का जितना भी खाना बनता है लगबख सारा खाना फुली ओटमेटिक मशीनों के दुवारा बनता है तो चलिए गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखना और शुरू करते हैं गुरु के नाम के साथ जो आप देख रहे हैं ये आलू छिलने की मशीन है इसमें बिना हाथ से टच किये 50 किलो आलू यहां से धुलके और छिलने के निकलेगे तो आप देख सकते हैं पानी से आलू धुले जा रहे हैं छिल रहे हैं साथ के साथ और कोरोना के टाइम में बिल्कुल अंटस्ट काम हो रहा है और वह भी 50 किलो आलू छिलना और धुलना यह काम पांच मिनट के अंदर हो रहा है इस मशीन से पहले इस चीज़ पकलने में 2-5 घंटे लग जाते थे वह भी डिपेंड करता है कितनी संगन यहां पर है तो देखें पांच मिनट भी हुई है हाड़ी 2-3 मिनट हुई है इसी के अंदर आप देख सकते आलू छिल गए हैं पूरी तरीके से वह लगतार भुले भी जा रहे हैं और यह देखें धुलने और छिलने के बाद आलू इदर से बाहर आ रहे हैं मशीन से अब यह छिले वह यह एक मिनट के अंदर पचास किलो आलू कटके बाहर आ चुका है यह ही हिंदु प्रवार है यारा क्रोट के दिया तुरी मशीनों है तो आलू हमारे कट चुके और अब यह जा रहे हैं यहां की अल्ट्रा मोडन किचन है गुर्दवारा बंगला साहित की और यह आप देख के अंदर उबल जाएगा इस मशीन के अंदर पहले इस साम को होने में एक घंटा सवा घंटा लग जाता था कितना आसान हो गया कितना जल्दी हो गया कि यहां पर पचास से साथ हजार लोग डेली लंगर करने आते हैं तो कि तो मशीनों का आने से ना कि और मैंपॉर्स की ज ना जा रहे हैं अब हमागी इसके अदर पचास किलो आटा जाएगा पचास किलो आटा बीस मिनट के अंदर घुन जाएगा ओर अगर आप खुछ सोचिए अगा नोहातों से आटा बूंदे बैठ जाने 50 किलो तक इसमें 20 मिनट के पूरा काम तहियार हो जाएगा यह काम दर करने के लिए का संगत यहां पर कर रही होती थी दो से थाइगेंटे का टाइम लगा करता था और यह काम हो जाता है 10-12 मिनट के अंदर यह पचास किलो आटा गुंदा जा चुका है और आभ इसके रोटियां बनें तो यह जो आटा है इसको छोड़ी जोड़ी पीसीज में स मशीन के अंदर अधे वह जैन के शाहिए अपने आप पीड़े बन के निकलते रहेंगे है तो आज में यहां occurs और पथलीो कर्वेशिस के निकले कि ने कि पहले रोटी उदर ते आएगी वहां स हिखें के हाँ लगे की वह चाँपे यहां पर फिर नीश आएगी यह प्र फूल में रहुती रही हैं और कि यह जो थेकि अपने अपने हैं इदर से निकलती रहेंगी यह मतलग इतनी दर जाती है सबיसमें कि एक कंटे में 1 गंटने में 24++ देवशोन मीं निगल रखती सिक्यार तो पिसना टाइम से वह जाता ए और यह उसी लगने के बाद रोटिय है इतर जहां जहां से संगत के पास चले झाएंगी दाली है पहले मिल्च नली है और अब ही जाएगि इसमें हल्दी और आप इसमें नमक डाला जा रहा है यह देखिए अब यह देखिए अब इसमें नमक डाला जा रहा है तो बनने के बाद यह सो किलो ज्यादा सब्सक्राइब कर दोड़ा ठीनसो किलो डाल एक इसमें बनी है यहां पर फुली और वोट अटोमैटिक तरीके से तो यह दो चेंजिश यह हैं लोग्डाँन के दोरान फुली और अटोमैटिक मशीन लगा जी गही हैं तो यह साड़े 300 किलो दाल एक साथ पक्के निकली है, साड़े 300 ही उधर रखी होगी है, और साड़े 300 ही उधर है, और ये दा खटकट सिधा जाएगी लंगर में संगत के लिए, जो चावल है, अब तयार हो गए और बहार निकाले जा रहे हैं, तो संगत के लिए पहुचाए जाएगे लंगर में, और इधर देखे जाल के निकल से ही जो ये बड़े वाला जो बड़ने दाल बंती है, जिसमें ये साफ किया जा रहा है, एक दम से धुना जा रहा है, तो साफ सफ़ाई का तिकना जादा ख्याल रखा जा रहा है, और ये जो वारी आलो सोयब इनकी सब्ची है, करते हैं यहां पर, तो सबजियां, दाल, चावल, रोटी लगातार बनती रहती है, तो गैस ये देखिए, संगत आनी शुरू हो गई, और यहां पर सब लंगर शकेंगे, एक दिन में कोई 50-60,000 लोग यहां पर लंगर शकते हैं, जो हमने भी आपको मेकिन दिखाई लंगर कोई भी आ सकता है, जितना चाहे उतना मन इतना पेदबा़ के लंगर शकता है, यहां पर कोई देखभाव नहीं, कोई रोप अपनी किसी के लिए भी आख, जैता जैता, भाहे गुरू भुल ही नियुक्तर दिखता यहां पर लुए कोई रहे पूत वाहे गरी, आद पाता कर सकते हैं पर लंगन का अनंद भी लिए